हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Sameer Wankhede इस वक्त सीबीआई के ऑफिस में मौजूद हैं और सीबीआई उनसे क्वेश्चनिंग कर रही है, सवाल पूछ रही है। दोस्तों, जो सवाल कल सीबीआई ने पूछे थे और आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। दोस्तों, पहला सवाल जो सीबीआई ने कल पूछा था और आज भी शायद पूछेंगे वह यह है, आपने शाहरुख खान से कितनी बार कॉल पर बात की? पहला सवाल। दूसरा सवाल, क्या शाहरुख खान से आपकी मुलाकात हुई थी और अगर हुई थी तो कितनी बार? तीसरा सवाल, शाहरुख खान की आप किस प्रकार से मदद करने की बात कर रहे थे, यानी कि व्हाट्सएप चैट जो वायरल हुआ था दोस्तों और जिसे Sameer Wankhede ने हाई कोर्ट में सबमिट किया है, उसके बारे में ये पूछा जा रहा है। चौथा सवाल दोस्तों, मैसेज में शाहरुख खान किस हेल्प के लिए आपको thanks बोल रहे थे? चौ-, पांचवा सवाल, 18 करोड़ के डील के बारे में क्या जानकारी आपके पास थी? सिक्स क्वेश्चन, आर्यन खान को एकदम अंत में गिरफ्तार क्यों किया गया? ये भी सवाल पूछा गया था Sameer Wankhede से। सातवां सवाल, गिरफ्तारी के बाद शाहरुख खान की मैनेजर पूजा डडलानी से आपकी कितनी बार बात हुई थी? आ-, आठवां सवाल, आपने महज कुछ ही महीनों में 7 बार विदेश यात्राएं किसके खर्च पर आ, ये यात्राएं की, यानी कि आपने ये जो इतनी यात्राएं की है, 7 बार यात्राएं की है लास्ट आ, कुछ महीनों में, तो ये आपने आ, पैसे कहाँ से पाए या कहाँ से आपने खर्च किए? नाइन्थ क्वेश्चन, आपकी प्रॉपर्टी आपकी सैलरी से बहुत ज़्यादा है, इस प्रॉपर्टीज़ के पैसे कहाँ से आए? ये क्वेश्चन पूछा गया है और आज भी ये दोस्तों पूछा गया था, शायद आज भी पूछा जाए। दोस्तों दसवां सवाल, आपके पास लाखों की घड़ियां हैं, उसके पैसे कहाँ से आए? इलेवेंथ क्वेश्चन, 50 लाख रुपए में से 12 लाख रुपए आपको दिए जाने का आरोप है, क्या कहना है इस पर? ट्वेल्थ क्वेश्चन, किरण गोसावी और प्रभाकर सैल जब 50 लाख लेने गए थे तो उस दौरान फ़ोन पर आपसे बातचीत होने की आरोप है, इस पर आपका क्या कहना है? तेरहवां क्वेश्चन, 27 लोगों के लिस्ट में सिर्फ 10 लोगों को गिरफ्तार किया गया, बाकियों को छोड़ने के एवज में पैसे लेने का आप पर आरोप है, इस पर आपका क्या कहना है? फोर्टीन क्वेश्चन, आर्यन खान की गिरफ्तारी के बाद पूजा डडलानी से पैसों की डील करने के पीछे आपका हाथ होने का आरोप है, इस पर आपका क्या कहना है? और फिफ्टींथ क्वेश्चन, किरण गोसावी ने आपके कहने पर डील की है, इस आरोप पर आपका क्या कहना है? तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आज पूछे जाएंगे Sameer Wankhede से और Sameer Wankhede को इन क्वेश्चंस का आंसर देना पड़ेगा। दोस्तों एक अच्छी बात Sameer Wankhede के लिए ये है कि अगर वो सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं दे पाते हैं फिर भी सीबीआई उन्हें अरेस्ट आज नहीं कर पाएगी, क्योंकि हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि 22 मई तक सीबीआई Sameer Wankhede को अरेस्ट नहीं कर सकती है। दोस्तों अब देखते हैं कि क्या जवाब आता है Sameer Wankhede का और कब ये पूछताछ खत्म होती है। आप बने रहेगा मेरे चैनल से, मैं आपको लाइव अपडेट्स देता रहूँगा सीबीआई ऑफिस में क्या-क्या हो रहा है दोस्तों, और जितनी पॉसिबल इन्फॉर्मेशन हो सकती है दोस्तों मैं आप तक पहुँचाऊँगा। आप बने रहेगा मेरे चैनल से, मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.